सब्सक्राइब करें शीरी बुटिक को और बैल आइकन को प्रेस करें जिससे आप हमारी आने वाली हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन पा सकें नमश्कार दोस्तो सीरी बुटिक में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम बताएंगे आपको अम्रेला सूप की कटिंग और स्टिचिंग के बारे में सबसे पहले हम नाप जान लेते हैं जो नाप होगा हमारा लेंद रखेंगे 45 45 से 46 47 तक हमें यहां पर लेंद रखनी है मैंन सोला इंच लंबाई होगी और शाड़े दस इंच आगे की ओपनिंग होगी और जो डिजाइन होगा डिजाइन इस तरीके से होगा उपर की बोटी हम अलग बनाएंगे यह चोली जिसको बोलते हैं यह हम अलग बनाएंगे और नीचे हम कलिया डालके पूरा फिरोग घेर व यहां पर मैंने चार मिटर लिया हुआ है यह फैवरिक जो हमारा में फैवरिक है और आदा मिटर लिया है अस्तर का कपड़ा क्योंकि हमें जो ऊपर चोली है चोली में ही अस्तर अटेच करना है नीचे की साइड हमने अस्तर नहीं लगाना है दोस्तों इस नापके और इस ड करनी है कि इसका अर्ज भी काफी है अगर आपका अम रेल असोंट बनाते हो उपर का बोड़ी का पार्ट बनाओगे तो अस्तर क्या अर्ज अगर आपका कम है तो आपने एक मेटर कपड़ा लेना है अगर अर्ज तर का अर्ज जादा है तो आपने आदा मेटर कपड़ा लेना सबसे पहले हमें चोली की लेंथ देखनी होती है कटिंग के लिए हमें लेंथ यहां पर कितनी रखनी है एक निसान हम उपर की साइड लगाएंगे और एक निसान हम लगाएंगे कि साधे पंद्रा हम ने त्यार लेंद स्वाुए इस परकार दोणाओ निसान सिधे करेंगे यह नीचे वाला हो गया हमारा निसान अब यहां पर breast के इसार से जो breast का नाप होता है जैसे 35 है तो यहां पर हम 3 inch की losing देते हैं 3 inch की losing देने के बार 35 को 3 inch add करेंगे तो यह वजाएगा 38, 38 का हाप हिसा रखेंगे यहां पर तो यह बनेगा हमारा 19 का हाप रखेंगे 9.5 अब हमने कमर का नाप लेना है कमर में भी हम 3 inch की losing देंगे तो यहां पर हमारा 24 सा बनेगा 3 inch की losing देते हुए 7.8 inch का और plate डाल लिए हमें यहां पर तकरीबन 1 inch की plate डाल लिए है इस प्रकार से 1 inch extra निसान लगाएंगे और यहां पर इस तरीगे से उपर मिला लेंगे इस निसान को plate हम यहां पर डालेंगे 3.5 inch पर इस प्रकार की सीधी plate रखेंगे और plate की लंबाई जो होगी वो तकरीबन हमारी 5 inch की होनी चाहिए इस प्रकार अब हम solder कर नाप लेंगे जैसे solder हमें यहां पर रखना है 6.5 inch पर निसान लगाएंगे नीचे की side भी 6.5 पर लगाते वे अंदर की side 5 inch निसान लगाएंगे और इस निसान से उपर वाले निसान को इस प्रकार से मिलाएंगे यहां पर गोलाई देंगे अब हमें गला देखना है गला जैसे हमें प्रोड रखना है 6 inch तो 3 inch पर निसान लगाएंगे और deep रखना है 7.5 inch 7.5 पर निसान लगाते वे यहां पर राउंड शेप देंगे इस परकार से और आधा से ओना इंच आधा इंच यहां पर कंदी डाउन करेंगे यह हमारा front के complete निसान लगा चुके हैं इनी आपके according हम इनी निसानों पर हम cutting करेंगे अब हमने back side cutting करनी है बैक के लिए भी हम इसी परकार से कपड़े को बिचा लेते हैं जैसे हमने front के लिए बिचाया था उपर की side रखेंगे back side के लिए front रखेंगे इस परकार से और जितना हमारा shoulder वाला निसान होता है जो सीधा निसान होता है इस से हम बाहर की side अगर हमारा गला deep है तो हमने आधा इंच लेना है अगर गला कम deep है तो पोना इंच लेना है तो यहां पर हम पोना इंच पर निसान लगाएंगे इस परकार और यहां पर हम गलाई डाल देंगे इस तरीके से आधा इंच हमने back बड़ी रखनी है तो यहां बैक उठाते वे extra cutting करते हैं बाकी हमारी same cutting हो इस परकार दोस्तों हमने front back की अपनी complete cutting कर लिए है यहां पर हमारी plate आएगी front back की cutting के बाद जैसे हमने अस्तर की cutting कर लिए है इसी परकारम जो हमारा fabric campaign जो चार मीटर मेंने कपड़ा बताया था इसमें से रखके इसको cutting कर लेते हैं front back की cutting के लिए हमने इस परकार से उपर की साइड अस्तर रखा है और नीचे की साइड हमने main fabric रखा है अब हम अस्तर के साथ साथ इस परकार से cutting कर लेते हैं इस परकार दोस्तों हमने front और back की अपनी चोली की cutting कम्प्लीट कर लिए है अब हम नीचे की साइड की कलिया cutting करेंगे कलिया cutting करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमें एक तरीका डूनना होता है कि हमें किस तरीके से cutting कर लिए है आप एक बार देख लोगे तो आपको पिर आगे से दिकत नहीं आएगी लेकिन सबसे पहले आपको सोचना पड़ेगा इस वीडियो का आप लाश्ट तक देखे कि मैं किस तरीके से कलिया cutting कर रहा हूँ यहाँ पर जब हम कलिया cutting करते हैं तो हमें length नापनी होती है आदा इंच उपर नीचे मैंने यहाँ पर एपीस रख दिया है इस तरीके से आदा से पूना इंच यहाँ पर सबसे पहले हमें length देखनी है length जैसे हमें 45 त्यार रखनी है तो 45 से हमें ज़्याद ही रखनी है 47 47 के बाद हम दो इंच का extra margin लेते हैं तो 49 पर मैं यहाँ पर निसान लगाता हूं अब हम यहाँ पर देखते हैं कि हमें कितना कपड़ा चाहिए अगर हम 49 पर निसान लगाते हैं तो हमें 34 इंच का यहाँ पर कपड़ा चाहिए तो हम 34 इंच की ये पीस कटिंग कर लेते हैं अपना सीधा अब हमें देखना है कि हमें उपर और नीचे से कलिया कितनी रखनी है और कितनी या पर हमें कलियों की जुरूत है कई बार क्या होता है कि हम इस हिसाब से कटिंग कर देते हैं कि हमने चोड़ाई उपर से जादा ले ली या नीचे से कम जादा ले ली उसमें कपड़ा हमारा कम पढ़ जाए हमें कपड़े का भी पूरा अंदाजा होना चाहिए कि हमारे पास 4 मिटर ही फैवरिक है उसी में हमने यह आप गेर पूरा तियार करना है भले ही आपका गेर थो अपना मैंड में सेट करना है कि हमें इतने कपड़े में हम इतना इतनी कलिया तैयार कर सकते हैं मैं आपको प्ल गल görün că जितनी हमारी कमर होती है अगर हम वेशे लवाफ जो है अच्य गेर के लिए कि यहां पर इसमें गेर-गेर के आatan से हूँ लेकिन में 4 मीटर में बना रहा हूं तो 4 मीटर के इसाफ से हमें जो उपर की साइड हमने या पे चोड़ा ही रखनी है कलियों की क्युक्त है हमें या पे आठ आठ कली डालनी है मतलब आठ फरेंट में और आठ बैक में तो हमें यहां पर जैसे 30 इंच कमर है, तो 3 इंच की अगर हम कलिया निकालते हैं, अगर हम 3 इंच की कलिया निकालते हैं, तो हमारी 2 इंच की तियार होगी, उपर की साइड ये वाली, 2 इंच की तियार होगी, अगर हम 2 इंच की कलिया निकालते हैं, तो 8 दुनी 16, 16 इंच हमार यहां पर एक साइड हो जाती है 8 बैट के और हमें चाहिए यहां पर 3 22 थियार हो रही है हम यहाँ तो यहां पर गाते की कलिट आव में निकलेगे तो गेरवाली नीचे वाली कदल हैं क anfacomish разр उसके लिए दोस्तों हम यहाँ पर देखेंगे कि हमारे पास श्रीक इतना बचता है एक पट्री अमने 34 inch की कटिंग कर लिए है अर्ज में से यह डबल है इस परकार से एक पट्टी और यहां पर थर्टी फोर की हम कटिंग कर लेते हैं अब आगे की साइड हमारे पास कितना कपड़ा बच जाता है जिसमें से हमने बाजू भी लेनी है और कलिया भी निकाल लेनी है तो यह हमारे पास बाजू के लिए भी बच जाता है और हम इन पीसों को तीन पीस बना लेते हैं इस परकार से 34-34 इंच के हमने तीन पीस अपने कंप्लीट कर लिए हैं यहां पर कलियों के लिए अब यह हमारा बाजू के लिए बच जाता है कप्ड़ा और खर्चे के लिए बच जाता है अगर आपके पास सपोज करो बाजू के बादेू से हमारा भी कपड़ जैसे बच जाता है तो इतना आमारे पास कपडा है तो हमें कोई ड़ने वाली बात नहीं है इसनलो सब्सक्राइब हैं कि में क्या होता है कि हम सारा कुछ we return करते हैं कलिया भी कटिंग कर देते जब हम कलिया जोईंट करते तो उसमें एक कली की कमी पढ़ जाती है कई बार क्योंकि हम प्रोपर ध्यान नहीं रख पाते कटिंग के टाइब आपने वह चीज नहीं उस चीज की हमने यहां पर टेंशन कतम कर दिया अगर हमारे पास एक कली भी कम ज्यादा पढ़ती हो कम पढ़ती हो तो यहां से हम कटिं इतना है लेकिन फिर भी हमने एक्जैक्ट नाप कटिंग करना है ताकि हमें दिक्कत ना ही आए कि यहां पर तीन पीस हमने इस तरीके से कटिंग करते हैं यहां पर यह सैट कर लिए है इनको हम सीधा कर लेते हैं तोनों साइट से यहां से सीधा कपड़ा कर लेंगे और दूसरी साइड जो निसान लगाएंगे वो लगाएंगे नौ इंच का मतलब नीचे गेरे वाली जो हमारी चोड़ाई होगी वह नौ इंच की कली और वूपर हमने सब्सक्राइव लगा है इस परकार हम इन निसानों को एक दूसरे से मिला लेते हैं, बीच में भी हमने निसान लगाए हैं अब हम इस साइड सबा तीन इंच का निसान लगाएंगे और दूसरी साइड यहां पर नो इंच का निसान लगाएंगे यहां पर इस परकार सीधर रखेंगे और यहां पर भी इन निसानों को एक दूसरे से इस परकार से मिला लेते हैं अब मैं आपको बताना चाहूँगा, हमने तीन फलेर यहां पर बिचाई हैं तो हमारी 6 और 6 बारा के लिए यहां पर कंप्लीट कटिंग हो चुकी है आगे की साइड हम कली और कटिंग करेंगे इन निसानों के उपर हम कटिंग करेंगे करें इस परकार से हमें आपनी जोइंट करनी होती है इस तरीके से अब हमें जो आगे का कपड़ा बचता है इसमें से देखनी है कितनी कली बचती है निकलती है हमारी क्योंकि हमें यहां पर 9 इंच हमने रखना है तो यहां पर एक कपड़ा कम है तो हम यहां पर क्या करेंगे इसको ओपन कर लेंगे क्योंकि हमने बंदवाला इससा अपनी पॉजिट साइड रखा था तो इसको हम यहां पर इस प्रकार से ओपन कर लेते हैं कि अगर आपने गेरा ज्यादा बढ़ाना हो तो यहां पर उपर की साइड हम इतना ही रखेंगे और नीचे से हम गली कली यहां पर आट इंच भी कटिंग कर सकते हैं अब हम एक साइड से यहां पर सब्वा तीन इंच लेंगे और दूसरी साइड से जैसे मैंने बताया था नो इंच इस प्रकार से कि इस तरीके से हम यहां पर भी निशान लगाएंगे और यहां पर भी हम सीधा कटिंग करेंगे इस प्रकार दोस्तों सेम इसी तरीके से हम दूसरी साइड की कली भी कटिंग करेंगे यहां पर जो हमारा कपड़ा बच जाता है इस प्रकार हमने यहां पर सभी कली अपनी कटिंग कर लिए अब हमारी यहां पर बनती है मैं आपको बताना चाहूंगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला और स्तारा और अठारा अठारा कलिया हमारी यहां पर कम्पलीट कटिंग हो चुकी है हमें लगानी है यहां पर सोला इंच अगर आपने अठारा कलिया पूरी लगानी हो तो अठारा कली लगाने के लिए आपने उपर की साइड मार्जन ज्यादा लेना है यहां पर आप यहां पर ज्यादा मार्ज तो आप यहां पे margin आधे इंच कही लेना है अगर आपने 18 की 18 कली डालनी है तो यहां पे आधा से हलक अज़ादा क्योंकि 18 कली है आप एक एक सूथ से भी कम यहां पे margin जादा कम करते हो तो उसी से फर्क बढ़ जाता है अब हमने यह altar की अठार कली है नो कली एक पाट में जोड़नी है और नो कली एक पाट में जोड़नी है जो दोस्तों हमने joint कर नहीं है मैं आपकor रखके दिखा रहा हूं फिर क्योंकि इसके बाद में joint करके ही आपको यहां पे तियार करके दिखाऊंगा इस परकार मैंने एक एक करके एक अली रखी हुए है यहां पर इस तरही के से एक पला हमारा सीधा जोइंट होगा और एक औरेव वाला इस परकार हमारी यहां पर एक अली आएंगी अभी हमने एक, दो, ती, चार, पाँच अभी इसमें और ज्यादा कलिए हमने जोइंट करनी है क्योंकि अभी पाँच कलिए हैं मेरे पास इक काउंटर की चोड़ाई कम है हम इसी परकार से दोनों एक दूसरी के एक साइड में एक के बाद एक एक के बाद एक इस तरीके से हम कलिया जोइंट करते हैं नो कली हम एक साइड जोइंट करेंगे और नो कली हम दूसरी साइड जोइंट करेंगे इस पर गार दोस्तों हमने सभी कलिया अपनी एक दूसरे में अटेच करते हुए इनको प्रेस से अच्छी तरीके से सेट कर लिया है और यह हमारा पूरा घेर तियार हो जाता है कलियो वाला अब हमने इसको उपर नीचे बिछाना है जैसे नीचे का पोर्शन हमारा एक होगा उपर वाला दूसरी साइड का होगा फ्रेंट वैक के दोनों पीस हमारे तियार हो चुके हैं और यहां पर घेर आप देखोगे जहां पर तियार कर पाएंगे यह साइड से यह 25 मतलब एक साइड का जो घेर आएगा 70 इंच का हमारा घेर आएगा और 70 इंच का बैक साइड गाएगा तो 70 और 70 140 इंच का हमारा पूरा घेर यहां पे तियार हो जाता है अब हम क्या करते हैं उपर और नीचे से जैसे मैंने इसको सेट किया हुए प्रेस से अच्छी तरीके से बिठाते हुए दोनों पीसों को हम सेट कर लेते हैं क्योंकि आगे पीछे हमारी इस तरीके से कपड़ा निकलता है इसको हम यहां पे इस परकार से गोलाई में कटिंग करते हुए बराबर कर लेंगे सबी पीसों को इस परकार से यह हमारा नीचे का घेर कंप्लीट हो जाता है मैं आपको दिखाना चाहूंगा एक बाइग घेर भी घेर हमारा इस तरीके का होगा है यहां पर हमने चार मीटर कपड़े में 140 इंच का घेर तियार करते हुए अपनी पूरी कमीज की कंप्लीट कटिंग की है अब हमारा उपर का पोर्शन रह जाता है यहां पर मैं आपको रखके दिखाऊंगा जो हमने फ्रेंट और बैट यहां पर तियार की हुई है इस परकार से जो मैंने अस्तर कटिंग करके दिखाया था सबसे पहले हमने अस्तर अटेज कर लिया है फिर यहां पर जो पलेट होती है डट होती है यह हमने डाल लिया है अब इसको एक पीस को हम एक साइड अटेज करेंगे यहां पर इस तरीके से और जो दूसरा बैक वाला पीस होगा उसको दूसरे पीस में अटेज करेंगे यहां से कमर से जोइंट करने के बाद उसके बाद हम यहां पर गला बनाएंगे फ्रेंट और बैक का गला बनाने के बाद साइड जो होती है हमारी नाप के अकोडिंग अटेच कर देते हैं जितना हमारा नाप होता है नाप के हिसाब से हम यहां पर सिलाई कर देते हैं कि इस परकार से दोस्तों ने फिरोक अपना game सुम्टिण करना है तो इस परकार से ऻैसे मैं आपको समझाहेए हैं कि उपर की साइद हम इस परकार से यहां पर गला बनाएँगे अपनी चोली में और चोली को अटेच्च करेंगे तो सबसे पहले मंने की कटिंग कर लेते हैं यहां पर हैं मैं रांड के बनाना है और गुद बन cont yapt blend और लेंद रखना है साधे साथ इंच फ्रेंट वाले तो यहां पर यहांप gli आट पर अगी तो इसमें से हम probiotic करेंगे 6 इंझ प्रोड रखना है तो 3 इंच पे निसान लगाएंगे और डीप रखना है साधे 6, टॉ सिफ डालने हैं में तो रहाम नक कर देए सिख रॉपर हम क्टिंग कर लिते हैं एक्स1्ट्र कटिंग करेंगे इस परकार । यह रांड नेक हमारा कटिंग हो Чुका खुंद और हम जो बैक साइड है भापिंग में भी कटिंग कर लेते हैं जितना में डीप रखना है यहां पे ब्रोड हमें सेम रखना होता है छेंच तो हम् क्योंकि एक पैर हमारा मार्जन के लिए हो जाएगा यहां पर डीप रखना है यहां पर आट इंच तो यहां पर आट इंच पर निसान लगाएंगे इस परकार हम यहां पर राउंड सेफ डालते हुए यहां पर भी कटिंग कर लेंगे कि यह हमारी बैकनेक हो गई है चोली की और यह हमने फ्रेंट के लिए कटिंग किया हुआ है यहां पर हम फ्रेंट करनेट बनाएंगे अब दोस्तों कटिंग होने के बाद अब मैं आपको इसकी स्टिचिंग बता देता हूं यहां पर दोस्तों स्टिचिंग के लिए सबसे पहले हमें गला तियार करना होता है गला हमने यहां पर अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग वाला है तो यहां पर इस तरीके से पेस्ट कर लेते हैं अगर पेस्टिंग वाला नहीं है तो सिलाई से एटेच कर लेते हैं कि शिलाई के साथ साथ एक्स्ट्रा मार्जन को कटिंग करेंगे अब हम गले का से यहां पर सेंटर बना लेते हैं इस परकार से सेंटर बनाने के बाद हम फरंट को सीधी साइड उपर रखते वे यहां पर दोनों कटिंग इस परकार मिलाएंगे नीचे की साइड भी यहां पर हम इस परकार से निसान लगा लेंगे अब हम बुकरम के साथ साथ सिलाई लगाएंगे स्लाई लगाने के बाद यहां पर हम एक पैर का मार्जन रखते वे कटिंग करेंगे गोलाई वाली जंगे पर इस परकार से अलके अलके कट लगा लेंगे बुकरम वाले गले को अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और उपर से सिधी साइड जो होती है वहां पर हम कच्छी सिलाई लगाएंगे जो की तुर्पाई के बाद खोल देते हैं कि माच्चाफे टुर्शस से अलके बdepend depend आप है तुर्पाव पर अल्डेग वाले से से और भॉल-ण्वर्ण हुर सिर्ट के अब हम यहाँ पर दोस्तों फरंट तीयार होने के बाद बैक साइड को तीयार करेंगे बैक वाले सिध्य साइड उपर रखते हुए इस परकार से एक पार का पपी से यहाँ पर्टी एटेशक करेंगे यह पर्टी कि हमने रेव वाली पट्टी कटिंग की हुई है और इसकी चोड़ाई तकरीबन सवा से रेड इंच होनी चाहिए इस परकार एटेच करने के बाद हम यहां पर रखेंगे उपर की साइड और इस तरीके से फरंट को यहां पर जहां तक हमने पट्टी लगाई है पट्टी से इस परकार में लाएंगे और यहां पर सोल्डर जॉइंट करेंगे दूसरी साइड भी सीपर कार से सोल्डर जॉइंट करेंगे अब हम यहां पर जो हमारी यह वाली पट्टी होती है इसको इस परकार से फोल्ड करते हैं बाहर की साइड इस तरीके से और यहां पर हम उपर से सिलाई लगाएंगे जितना हमने मार्जन लिया था उतना हम रेवी की पट्टी को फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे छुप जाएंगे झहां झाल झाल अब हमने यहां पर यह एक्ष्टर जो मार्जन होता है इसको कटिंग कर लेते हैं सिलाई के साथ साथ और इस पट्टी को हम इस परकार से फोल्ड कर लेते हैं इसमें हमें यहां पर यह दियान रखना है हमें उपर की साइड कच्ची सिलाई लगानी है अगर आपने तुर्पाई करनी हो अगर आपने पक्की सिलाई लगानी हो तो यहाँ पे आप पक्की सिलाई भी लगाते हो इस परकार दोस्तों हमने फ्रंट वेक्टिक दो नुगले तयार कर लिये हैं अब हम नाप के अकोडिंग यहाँ पर साइडों से जॉइंट कर लेते हैं यहाँ पर नाप के हिसाब से हमने यह निसान लगा लिये हैं इन्ही निसानों के उपर हम यहाँ पर जॉइंट कर लेते हैं इसी परकार हम दूसरी साइड भी सिलाई लगाते हुए कटिंग कर लेंगे यहाँ पर दोस्तों इस परकार से हमने दोनों साइड से अपनी चोली को यहाँ पर कम्प्लीट कर लिया है अब हम यहाँ पर निचे अटेच करते हैं यह जो हमने कलियो वाला घेरत यार किया हुआ है हम इसको अटेच करने के लिए सबसे पहले जितना हमें यहाँ पर एक सेंटर का निसान लगाएंगे और जितना हमें नाप रखना है उतना यहाँ पर हम निसान लगा लेंगे दोनों साइड सेंटर बनाते वे इस परकार से दोनों साइड हम निसान लगा लेंगे और इस नि झाल झाल जैसे मैंने एक साइड से ये सिलाई लगाई है इसी परकार हम दूसरी साइड भी नापके रोडिंग सिलाई लगा लेते हैं दोस्तो इस परकार से हमने दोनों साइड चौन लगाते वे अपना ये गेर तयार कर लिया है और यहां पर हमने center point का एक निसान बना लिया हुए आप जो center का हमारा निसान होता है इसी परकार हमने यहां पर भी center का निसान बनाया हुआ है दोनों निसानों को हम इस परकार से मिलाते हैं जो उटने के लिए और यहां पर हम चेक करते हैं कि कोई पीस हमारा बड़ा चोटा तो नहीं है तो यहां पर यह बिल्कुल बराबर है इसी सेंटर पॉइंट को मिलाते हुए हम यहां पर आधा इन चोड़ाई वाली सिलाई लगाते हैं कि अ कि अ कि अ कि अ गुद्ध करें लिए बंदे पर चोड़ाई में हमने यह पर यह अपनी जुएंट कर लिये फ्रेंट में किये फ्रेंट में जुएंट करने कर 끼र के बाद हम चेक करते हैं कि फुरी प्रोपर हमारी या फिनिशिंग यह नहीं है कोई सल्वर्ट तो कहीं पर नहीं आ रही है तो यहां पे पुरी अच्छे से अग यह अब जैसे हमने फॉरेंट नहीं अटेस की है इसी परकार हम बाकी इस्सा जो हमारा बैक करते हैं इस परकार से हम अटेज कर सकते हैं यहां पर नीचे का जो हमारा गेर होता है गेर भी हम यहां पर बारीक भी फोल्ड कर सकते हैं इस परकार से अगर आप उपर की साइड कोई बॉर्डर लगाना चाहो तो नीचे बॉर्डर भी लगा सकते हैं इस तरीके से दोस्तों ह अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को सेर वे लाइक जरूर करें धन्यवाद दोस्तों